कभी कभार मुझा आथ हैं पिछले सत्र में हमारी बहुत मजाक उड़ाइगे लिए मैं नहीं जामता हूँ इस प्रकार का भाशा का प्रयोग जो कर रहे तक उचीत होता था यहां तक कह दिया का आपको वीजा दे रहें पार्लामेंट माने का हूँ कि इस प्रकार का प्रयोग करने वाले लोगों को मैं और तो कुछ कहता नहीं हूँ लेगि में अंतराश्री स्थानों पर कुछ क्थ काम निर्धारी फोलते हैं जिसको करने पड़ते हैं कि अन मिटिंगों में पहले के पhradhanumatuyal को भी जाना पड़ता था इस इस प्रधानमंत्री को जाना पड़े रता है बविश में जो आएगा उसको भी जाना पड़ेगा लेकिन वही एक मजाक का विशे बन जाए कि हमारी राजनिती इतनी नीचे आगए है को ऐसी बातों की चर्चा कर रहे हैं कि आपके पास मेरी आलोचना करने के लिए और कोई मुझे लेकिन मैं चाहता हूँ अग्र आपको देश की इतनी चिंटा थी तो आप इस देश का प्रधानमंत्रे विदेश गया तो कितना समय कहां बिताया कभी उसकी पी तो जाँच कर लेते कभी उसकी भी ते इंक्वाइर कर लेते हैं मैं आज कहना चाहता हूं जी मैं जपान गया तो जपान मेरे कारकम है मैंने एक कारकम क्या जोड़ा मैं वहाँ एक नॉबल लॉरियेट साइंटिस यका महा को मिलने गया क्यों फोटो निकल वाले के लिए मैं इसलिए किया गया को उन्होंने स्टेंप सेल के अंदर जो रिसर्च की है मैंने जीतना पढ़ा था तो मेरे मन में आया था शायद इनकी एक होज हमारे काम आ सकती है क्योंकि मैं मैं जानता हूं मेरे देश के आधिवासी उन आधिवास्यों को इसे जूजना पढ़ रहा है और सिकल सेल की बिमारी कैंसर से भी भैंकर होती है जिन्होंने सिकल सेल की बिमारी वालों के भी से मैं पूछाए तो पता चलेगा यह कितनी पीडा दायक होती है और पीडी दर पीडी चलती है अभी तक उसकी कोई दबाई नहीं मिली है एक हमें हमारा काम हो रहा है कि स्टेंशन्स के द्वारा हमारे युवा साइंटिस कुछ खोज करें मेरे आदिवासी भाहियों को पीड़ी दर पीड़ी जो परेशानियों से जिन्द की गुजाननी पड़ती है उससे वो बहारा रहे हैं हम ऑस्टेलिया गए है जी ट्वेंटी समीट में गए है हम कहां गए है मैं उस किसानों की साइंटिस्ट अग्रिकल्टर साइंटिस्टों को मिलने गए उनके लेप में गया जिन्होंने प्रती हेक्टर जादा चना उगाने का और सबसे खराब धरती पर चना उगाने का सफल प्रयोप किया था रिसर्च किया था कहीं पढ़ा था मैंने मेरे मन में पढ़ा था मैं उनके पांद गया हमारे देश को पलसीस में हम बहुत पीछे हैं देश को पलसी त świeमारा किसान अच्छी मातरा में प्रोटीन कर सकता है अधर प्रती हेक्टर जाधा PulsiD cámara कर सकता है तो उसको भी अच्छी आए मेलेगीगा और करीब अभिभला होगा और इसलिए में उन साइंटिस को पाद जा करें गंटे विताएं समझने के लिए कि बताइए मेरे देश के किसाने को ज्यादा पुलसिस पादा करने के लिए क्या रास्ता हो सकता है। हर और हर पैदा करने के लिए क्या रास्ता हो सकता है उसके लिए मैंने समय बिताया मैं एक और साइंटिस के पास गया इस बात के लिए गया मिलने के लिए कि उन्होंने केले में केले में कुछ नहीं खोच की थी मैं समझदा चाता मुझे पुरा पता नहीं था तो मैं ऐसे ही चला गया उनके पास उनके साथ बैठा उनकी लेब देखिए उनके प्रवल देखिए उन्होंने केले में नुट्रेशन वैल्यू बढ़ाने में बहुत सफलता पाई है अधिक विटामीन को पाने की सफलता पाई है केला ये अमीरों का फल नहीं है मेरे भाईयो बहनों केला केला ये गरीब से गरीब का फल हो अगर केला उसमें निट्रिशन वैल्यू बढ़ता है विटामीन अगर ज़्यादा अच्छे मिलते हैं और इस प्रकार की खोट के साथ केला बनता है तो मेरे देश का गरीब से गरीब केला खाएगा उसको ज़्यादा थाकत बिलेगी अगर विदेश जाते हैं तो इस काम के लिए जाते हैं देश का गरीब हमारे दिमाग में होता है देश का आधिवासी हमारे दिमाग में होता है देश का किसान हमारे आधिव दिमाग में होता है और दुनिया में दुनिया में जो भी अच्छा है जो मेरे देश के गरीबों के काम आए उसको लाने की एक तड़प होती है उस थड़क के लिए हम कोशिश करते हैं और इसलिए समय का सदुपयोग करते हुए हम किस प्रकार देश को आगे ले जाएं उसके लिए सोचते हैं उसी को लिए करते रहते हैं उसी पर हम करना के लिए कोशिश प्रयास करते हैं